हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel next exam study IQ पर। आज है 8 August 2020 और हम आज के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे, जो कि आपकी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाया गया है? तो यह 7 अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया गया है। अब यह दिवस मनाया क्यों जाता है? तो यह दिवस हथकरघा बुनकरों के आर्थिक सामाजिक विकास और आय में वृद्धि करने व उनको सम्मानित करने के लिए और हथकरघा उद्योग के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने छात्रों की शिक्षा के लिए गूगल के साथ समझौता किया है? तो यह महाराष्ट्र राज्य द्वारा स्कूली छात्रों की शिक्षा के लिए गूगल के साथ समझौता किया गया है और इस समझौते के तहत गूगल द्वारा शिक्षा के लिए अपने free app G suite, Google classroom classroom और गूगल मीट जैसे फ्री ऑनलाइन ऐप उपलब्ध कराए जाएंगे। बात हुई है महाराष्ट्र की, तो महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई, मुख्यमंत्री हैं उद्धव ठाकरे और राज्यपाल हैं भगत सिंह कोश्यारी। और महाराष्ट्र के हाई कोर्ट को मुंबई हाई कोर्ट कहा जाता है, जिसके मुख्य न्यायाधीश हैं दीपंकर दत्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने Khelo India mobile app online प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू किया है? तो है एस ए आई द्वारा Khelo India mobile app online प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू किया है और इस ऐप के द्वारा पीई प्रशिक्षक यानी फिजिकल एबिलिटी प्रशिक्षक व प्रिंसिपल्स को प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा ताकि वे छात्रों की फिटनेस का अच्छे से आकलन कर सके। बात हुई है एस ए आई की, तो इसकी फुल फॉर्म है sports authority of India, Hindi में भारतीय खेल प्राधिकरण। और इसकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी में की गई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। और हमारे देश के प्रेजेंट टाइम के खेल मंत्री हैं किरण रिजिजू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा दो फास्ट ट्रैक कोर्ट का उद्घाटन किया गया है? तो है मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह द्वारा दो फास्ट ट्रैक कोर्ट का उद्घाटन किया गया है और इन कोर्ट को मणिपुर की राजधानी इम्फाल में स्थापित किया गया है। बात हुई है मणिपुर की, तो मणिपुर की राजधानी है इम्फाल, मुख्यमंत्री हैं एन बीरेन सिंह और राज्यपाल हैं नजमा हेपतुल्ला। और मणिपुर के हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं रामालिंगम सुधाकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आयोजित स्मार्ट इंडिया हैकथॉन में प्रथम पुरस्कार किसने जीता है? तो है डाइट द्वारा स्मार्ट इंडिया हैकथॉन में प्रथम पुरस्कार जीता गया है। बात हुई है डाइट की, तो इसकी फुल फॉर्म है defence institute of advance technology, Hindi में उन्नत रक्षा प्रौद्योगिकी संतान संस्थान। और इसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन में की गई थी और इसका मुख्यालय पुणे महाराष्ट्र में स्थित है। और इसके कुलाधिपति हैं हमारे देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और इसके कुलपति हैं doctor C P Ramnarayan. Next question है, हाल ही में श्यामल चक्रवर्ती का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो वो एक राजनेता थे। ये थे श्यामल चक्रवर्ती और ये सीपीआईएम पार्टी के नेता व पश्चिम बंगाल सरकार के पूर्व मंत्री भी रह चुके हैं और इन्हीं का हाल ही में निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एनएचएआई ने उत्कृष्टता केंद्र स्थापित करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो यह आईआईटी दिल्ली के साथ एनएचएआई ने उत्कृष्टता केंद्र स्थापित करने के लिए समझौता किया है। और यह समझौता आईआईटी दिल्ली के साथ एनएचआई के सभी प्रकार के डेटा को ऑनलाइन सुरक्षित रखने व संग्रहित व संचारित करने के लिए किया गया है। बात हुई है एनएचएआई की, तो इसकी फुल फॉर्म है national highways authority of India, Hindi में भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण। और इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी में की गई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। और एनएचएआई के चेयरमैन हैं सुखबीर सिंह संधू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे भारत का नया कैग नियुक्त किया गया है? तो यह गिरीश चंद्र मुर्मू को भारत का नया कैग नियुक्त किया गया है। ये हैं गिरीश चंद्र मुर्मू और इन्होंने हाल ही में जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल पद से इस्तीफा दिया था, जिसके बाद में इन्हें भारत का नया कैग नियुक्त किया गया है। और कैग की फुल फॉर्म है comptroller and auditor general of India, Hindi में नियंत्रक और महालेखा परीक्षक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत की पहली किसान रेल का संचालन कहां से किया गया है? तो महाराष्ट्र के देवलाली स्टेशन से देश की पहली किसान रेल का संचालन किया गया है। और यह ट्रेन देव महाराष्ट्र के देवलाली स्टेशन से बिहार के दानापुर स्टेशन के बीच संचालित की जाएगी। और इस रेल के द्वारा फल सब्जियों का एक जगह से दूसरी जगह परिवहन किया जाएगा, जिससे किसानों का समय और खर्च भी बहुत हद तक कम हो जाएगा। और इस रेल का उद्घाटन हमारे देश के रेल मंत्री पीयूष गोयल द्वारा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसके द्वारा जल संसाधन सूचना प्रणाली का नया संस्करण लॉन्च किया गया है? तो जल शक्ति मंत्रालय द्वारा जल संसाधन सूचना प्रणाली का नया संस्करण लॉन्च किया गया है और इस संस्करण में जल से संबंधित सभी सूचनाओं का विस्तार से वर्णन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने उच्च शिक्षा में परिवर्तनकारी सुधार पर कॉन्क्लेव को संबोधित किया है? तो हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा उच्च शिक्षा में परिवर्तनकारी सुधार पर कॉन्क्लेव को संबोधित किया गया है और इस संबोधन में इन्होंने नई शिक्षा नीति 2020 की महत्वपूर्ण बातों और लक्ष्य के बारे में बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डब्ल्यूटीएफ ने किसे अपना नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो है हमारे देश की पुरुष क्रिकेट टीम के खिलाड़ी सुरेश रैना और महिला क्रिकेट टीम की खिलाड़ी हरमनप्रीत कौर, दोनों को ही डब्ल्यूटीएफ ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। बात हुई डब्ल्यूटीएफ की, तो यह एक ऑनलाइन गेमिंग ऐप है जिसमें कई प्रकार के गेम हैं और उन्हें ऑनलाइन खेला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ऑनलाइन देशभक्ति फिल्म महोत्सव कब से शुरू हुआ है? तो यह 7 अगस्त से ऑनलाइन देशभक्ति फिल्म महोत्सव शुरू हुआ है और यह महोत्सव राष्ट्रीय फिल्म विकास निगम द्वारा संचालित किया गया है, जिसके अंतर्गत स्वतंत्रता सेनानियों की वीरता और साहस के प्रतीक वाले इतिहास को प्रदर्शित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में समीर शर्मा का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो वह हमारे देश के एक जाने माने टीवी सीरियल्स के अभिनेता थे और इन्हीं का हाल ही में निधन हुआ है। ये है समीर शर्मा और इन्हीं का हाल ही में निधन हुआ है। अब ये लास्ट वीडियो के क्वेश्चन, तो हाल ही में कहाँ पर इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट यानी कि आईआईएम की स्थापना की गई है? तो हिमाचल प्रदेश में इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट की स्थापना की गई है और इसका उद्घाटन हमारे देश के प्रेजेंट टाइम के शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक द्वारा किया गया था। अब ये क्वेश्चन आपके लिए, हाल ही में चार्ल्स क्यू ब्राउन को किस देश का पहला अश्वेत वायुसेना प्रमुख बनाया गया है? ये है चार ऑप्शन और इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो ये आज ये थे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। और यदि दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त होती है। जय हिंद।